अगर आप भी अपनी लाइफ में सही क्वेश्चंस पूछना चाहते हैं और ऐसे क्वेश्चंस पूछना चाहते हैं जिससे आपको सही जवाब मिले, आपकी लाइफ में डेप्थ आए, आपकी लाइफ ग्रो करे, तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ तीन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। मेरा नाम Neha Bhatia है, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है इस चैनल पर। और आज मैं आपके साथ बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस शेयर करने वाली हूँ जो आपकी लाइफ में डेप्थ तो लेकर आएँगे लेकिन आपको आगे बढ़ने में भी मजबूर कर देंगे। वेल, अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया इस चैनल को तो प्लीज़ कर दीजिए। देखिए, पंद्रह साल पहले रफली मैंने मेडिटेशन करना स्टार्ट किया था। एक spiritual जर्नी मेरी स्टार्ट हुई थी और वो स्टार्ट कब हुई थी? जब बहुत पेन हुआ था लाइफ में, बहुत प्रॉब्लम्स हुई थी लाइफ में और क्वेश्चंस आए अंदर से, उसके जवाब ढूँढने शुरू करे। लेकिन जब हम अपनी सिर्फ प्रॉब्लम्स के जवाब ढूंढते हैं ना, तो हम एक लेवल तक ही ग्रो कर पाते हैं। लेकिन आज जो मैं आपको क्वेश्चंस बताने वाली हूँ, अगर आप इसके साथ बैठ गए अगले छः महीने के लिए, अगले छः महीने के लिए लो रोज सुबह उठकर अगर आप यही क्वेश्चंस अपने आप से पूछना आपने शुरू कर दिया, तो ये आपको एक बहुत ही बड़े पर्सपेक्टिव में ले जाएगा, आपकी, आपके विजन को, आपके सोचने के नज़रिए को। लेकिन आपको करना पड़ेगा ये, ठीक है ना? So the thing is that अपने आप से जब हम क्वेश्चंस पूछते हैं, स्पेशली जब मॉर्निंग में क्वेश्चंस पूछते हैं, तो दिन भर हमारा सबकॉन्शियस उस आंसर को ढूँढने में लग जाता है। आपको अलग-अलग ऐसी सिचुएशंस आएँगी जो आपको जवाब देंगी, है ना? आपके सामने ऐसे लोग आने शुरू हो जाएँगे, कुछ ऐसी पिक्चर्स आएँगी आपके सामने। तो सुबह या शाम ये तीन क्वेश्चंस अपने आप से पूछिए, जो मैंने भी अपने आप से पूछा है और मैं आज भी पूछती हूँ, क्योंकि इसका कोई अंत ही नहीं है इन क्वेश्चंस का। ये इनफैक्ट आपको आपकी लाइफ के लिए नहीं, आपकी लाइफ टाइम्स के लिए प्रिपेयर करेंगे ये क्वेश्चंस, ठीक है? तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो है हु एम आई। ये इतना इंटरेस्टिंग और इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जिसका जवाब शायद आपको ना मिले। इनफैक्ट आप ऐसे भी हो सकते हैं, ओ my God, कौन हूं मैं? ठीक है, मैं, मैं, मैं बॉडी तो नहीं हूं ना, सिर्फ मैं बॉडी तो नहीं हूं, right? You are not your body, you have a body, you live in a body, right? But you are not a body, you are also not just the breath, right? You are not the mind as well. You know, हम बोलते हैं दैट मेरे मन में ये थॉट्स चल रही हैं, तो मेरे मन में मैं मन नहीं हूं, मैं, मेरा नाम नेहा है बट मैं नेहा कंप्लीटली नहीं हूं, तो मैं हूं कौन? <laughs> इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जिसके बारे में कई बार बातें हुई हैं, लेकिन इसकी डेप्थ में लोग नहीं जाते हैं।
क्या मैं ये कह सकती हूँ कि मुझे पता है कि मैं कंप्लीटली कौन हूँ? No no it's a journey it's a journey that you have to experience ये जब सवाल आप अपने आप से पूछोगे तो आपके ना ही सिर्फ़ सामने कुछ ऐसी सिचुएशंस आएँगी, आपके अंदर काफ़ी कुछ एक्सपैंड होने लगेगा। हम लाइफ में काफ़ी ऐसे जीते हैं, बहुत कंट्रैक्टेड जीते हैं राइट लेकिन आप बहुत एक्सपैंडेड जीना शुरू कर देंगे। फिर आप ये नहीं सोचेंगे ओह you know उसने तो मेरे साथ ऐसे कर दिया, ओह, इस मेरी ये प्रॉब्लम हो गई लाइफ में you know अब आप बहुत बड़ा सोचना शुरू कर देंगे, क्योंकि a time will come when the answer to the question of who am I will come, you will be amazed that you are not just this. जब हम ये बोलते हैं ना मैं नेहा हूँ, मैं ट्रेनर हूँ, you know मेरी बहुत फिट बॉडी है, मैं यहाँ रहती हूँ, मेरा ये घर है, हम एक्चुअली में अपने आप को बहुत लिमिटेड बताते हैं। <laughs> Let's say अगर आपने 40 इयर्स अपनी लाइफ के जी लिए हैं, ठीक है, 40-50 इयर्स, और आपके पास एक बहुत बड़ा घर है, गाड़ी है, आपका एक्सपीरियंस है, राइट? सच बता रही हूँ, बहुत कम है ये। जब आप अपने आप से सवाल पूछना शुरू करेंगे, who am I, don't wait for the answer even, let it come to you, don't don't run after it, don't go crazy about it, just ask yourself who am I, मैं हूँ कौन, और देखना क्या जादू होने लग जाएगा, आपके आपके थॉट्स ही बदल जाएँगे टोटली, ठीक है। जो दूसरा क्वेश्चन है जो अपने आप से पूछना बहुत जरूरी है, मैं क्यों हूँ इस दुनिया में, मैं क्यों हूँ? अब ऐसे क्वेश्चंस कई बार हम अपने आप से पूछते भी हैं कि you know why am I here, what am I doing here, मतलब ठीक है मेरे मेरे ये गोल्स हैं, blah blah blah, but what am I doing, what the hell am I doing here, you know. And मैं इसको और डेप्थ में लेकर जाती हूँ। मैं जहाँ पर भी हूँ, let's say मैं जिस सिटी में भी हूँ, मैं कई बार सवाल अपने आप से पूछती हूँ, मैं यहाँ पर क्यों हूँ, मुझे यहाँ क्यों लाया गया है? तो ये तो सिटी हो गई, बट इस ब्रह्मांड में क्यों लाया गया है, इस ह्यूमन फॉर्म में, राइट? राइट? सो ये क्वेश्चन जब आपने आपसे पूछेंगे, what am I doing over here, what is bringing me here, it will it will open up your mind, it will open your your eyes about yourself, right? मैं फिर भी बोलूंगी कि डेप्थ में जाना, बट इतना मत सोचना है इसके बारे में, सिर्फ ये क्वेश्चन मॉर्निंग में अपने माइंड में डालकर छोड़ देना। इससे ना पता है क्या होगा, मैं आपको बताती हूँ। मेरे पास बहुत सारे लोग आते हैं जो जिम गए हैं, जो इन गुरु के पास गए हैं, उस ट्रेनर के पास गए हैं, लेकिन उनको ना अपने आप को ट्रेन करना नहीं आता, उनको अपने आप को जब वो गिरते हैं ना तो उनको अपने आप को उठाना नहीं आता। They are dependent on a teacher, trainer, guru. मैं बहुत लकी हूँ कि मेरी फाउंडेशन बहुत स्ट्रांग है कि अगर मैं गिरती हूँ तो ऑफ कोर्स फेलियर्स होते हैं, पार्ट ऑफ लाइफ, तो मेरे को बहुत एज सच कोई ज़रूरत नहीं होती कि कोई और मुझे उठाए। मैं इतनी सेल्फ मोटिवेटेड हूँ, इतनी इंस्पायर्ड हूँ अपनी लाइफ में। गिरते हैं हम सब लोग, गिरते हैं, राइट? पर अपने आप को उठाना, yes it's good to talk to people, it's good to be a part of a workshop, but एक डिपेंडेंसी हो जाना जिम पर फॉर एग्जांपल, या एक डिपेंडेंसी हो जाना कि अगर मैं इस मंदिर, ये मंदिर बंद हो गया तो मेरी लाइफ खत्म हो गई, या अगर मैं ये पर्टिकुलर प्रैक्टिस नहीं कर सकती मेरी लाइफ खत्म हो गई। नहीं, डिपेंडेंसी नहीं है किसी भी चीज़ पर। You understand what I am saying? So ये दूसरा क्वेश्चन अपने आप से पूछिए कि मैं क्यों लाया गया है मुझे, मैं यहाँ पर क्यों, मैं इस जगह पर क्यों हूँ, राइट? जो तीसरा क्वेश्चन है ये अपने आप में बहुत बहुत ब्यूटीफुल है और ये मैंने अपने गुरु से सीखा था। मैं जब यहाँ से जाऊंगी, राइट, मैं जाऊंगा अगर if you are a man watching this video, तो मैं क्या छोड़कर यहाँ जाना चाहता हूँ? देखो सब कुछ तो छोड़ना ही पड़ेगा, राइट? बट क्या ऐसा मैं देना चाहता हूँ इस दुनिया को, थोड़ा चेंज करूंगी। जो अक्सर लोग बोलते हैं, क्या ऐसा मैं देना चाहती हूँ जिससे दुनिया मुझे याद करे, जिसमें दुनिया का कल्याण हो, जिसमें उनको बेनिफिट हो, राइट? क्या आप ऐसा देना चाहते हैं, क्या आप ऐसा छोड़कर जाना चाहते हैं? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, बहुत इंपॉर्टेंट। अभी दुनिया भी बहुत बढ़िया है ना, मतलब इतनी पॉपुलेशन है, बट जब आप जाएं यहाँ से, let's say जब आप, आपकी डेथ हो जाती है, बहुत बड़ी बात कर रही हूँ, बहुत लोग डरते हैं डेथ से, बट जब आप जाएं, let's say आपकी डेथ हो गई है और आप दो घंटे बाद या let's say दस दिन बाद अपनी पिछली देखते हैं, एज अ सोल अपने आप को देखते हैं, so what exactly is it, what exactly have you given, right? And was it really worth the time? Was it worth the time, right? Very important actually. मैंने सीखा अपनी लाइफ में कि जब मैं पीछे मुड़ के सिर्फ अभी अपने आप को देखती हूँ तो मुझे लग, कई बार मुझे लगता है कि मैंने आई मीन बहुत लोगों को ट्रेन किया है, बहुत अच्छा बिजनेस भी किया है, सब कुछ किया, अप्स एंड डाउन्स भी देखे हैं, बट मुझे लगता है कि मैंने बहुत कम करा है इस टाइम में। ये टाइम बड़ा ही वैल्यूएबल था मेरे लिए। ठीक है, मैं बहुत घूमी फिरी, एंजॉय किया, I have travelled to many countries, you know, contributed in many lives, but I still feel that I've done in this given time, I've done only this much, right? So, uh, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, was it worth the time? You know, was it, जो मैंने टाइम दिया क्या उत-, वो वर्थ था या नहीं था? ठीक है, वर्थ था, बट क्या उस टाइम के हिसाब से? So you know this will really help you start to think कि हम कितना टाइम भी वेस्ट करते हैं बहुत सारी स्टूपिड चीज़ों में, you know, जो हमें अपलिफ्ट नहीं करती है, उल्टा और डाउन लेकर जाती है। Make sense? सो ये तीन क्वेश्चंस हैं जो मैं रियली मैं चाहूंगी कि आप अपने आप से पूछें। चाहे तो रात को सोने से पहले पूछ सकते हैं, तीन बार पूछ सकते हैं अपने आप से, who am I, Why am I here? Why am I on this planet Earth? अगर आपको और स्पेसिफिक होना है तो why am I in this family, है ना? बट जितना ब्रॉड होंगे it's okay, just just do it for ten fifteen days and start to see क्या आपका माइंड आपको बोलना शुरू कर देगा। यूल बी लाइक वाओ, एक एक कनेक्शन बिल्ड हो जाएगा इस दुनिया से, बहुत पावरफुल, बहुत ही पावरफुल। यूनिवर्सल लेवल पर आप बहुत हाई वाइब पर चले जाओगे रात को सोने से पहले या उठने के बाद। और तीसरा क्वेश्चन क्या है? What is it that I want to leave back in this world that has benefited the world? Whether it is my own small little society only, whether it is only my, my little family only, doesn't matter. अगर आप ट्रेनर नहीं है, कोच नहीं है, it's okay, but what are you leaving back? और ये उन लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये जो कोचिंग में आना चाहते हैं, जो ट्रेनर बनना चाहते हैं। बहुत सारे लोग आजकल बन रहे हैं ट्रेनर्स, कोच, लेकिन डेप्थ के बारे में बात नहीं करते, you know. So you have to, it is not for people और for for people who want to, you know, just go give workshops. It's for people who want to become a trainer as well, you know, who want to become somebody when you leave this world, people not just remember you, but people have benefited out of you, you know. Like I'm making this video. Tomorrow if I die, I can feel, I can see, I can kind of feel a little bit grateful कि मैं इस वीडियो के जरिए शायद एक पर्सन ही को इम्पैक्ट कर पाई, थोड़ा सा बड़ा सोचने में, because I've worked a lot on my mission and vision, and re, you know, recently I've been visiting my vision and mission. So my mission statement has been that I'm on a mission to impact, inspire 1 crore lives by twenty twenty thirty through my workshops, presence, YouTube, whatever it takes. And मैंने ऑलरेडी बहुत किया भी है पास्ट में, बट कभी कैलकुलेटिव नहीं हुई उस, उसको लेकर, राइट? एक नंबर था हमेशा से जो करती गई, बट इस बार मैंने अपने आप को बहुत बड़ा चैलेंज दिया है। और मिशन के साथ एक और स्टेटमेंट जो मैंने जोड़ी है इस बार, and I want to make people think bigger than who they are. So I hope that this video is going to make you think a little bit bigger than who you are. And who are you? That was the first question, right? So अपने तक सीमित ना रहे, थोड़ा सा बड़ा बने एंड तीन क्वेश्चंस अपने आप से पूछें and see the magic happening. Thank you so much. हमारी बहुत सारी वर्कशॉप्स भी हैं जो कि आप ले सकते हैं, जो कि बहुत इंटेंस हैं <coughs> और बहुत पावरफुल है, आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिल सकते हैं। 21 डेज एनएलपी वर्कशॉप हमारी काफ़ी पावरफुल वर्कशॉप है। हमारी बुक भी है that you can buy, which is available in India at the moment. Then we have you know different workshops, and you, we have of course our alignment memberships and alignment call as well. Get in touch with me and I'll be more than happy to assist you on this beautiful journey of evolution. Bye.